हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं Instagram के एक फीचर Reels के बारे में, जिसे आज ही साढ़े सात बजे India में लॉन्च किया गया है। Instagram Reels जो है वो बिल्कुल TikTok की तरह ही है और इसके बारे में मैंने अपने Instagram पे कल एक पोस्ट भी डाला था जो आप देख सकते हैं अभी वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप Reels को इस्तेमाल कर सकते हैं, आखिर क्या Reels के फीचर हैं और किस तरीके से आप अपने वीडियो भी Reels पर बना सकते हैं और क्यों ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले Reels किस तरीके से काम करता है मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं सर्च बटन है, Explore बटन जिसको हम बोलते हैं, वहां पर आप जाएंगे तो सबसे पहला ही ऑप्शन आपको यहाँ पर Reels दिख रहा है। आने वाले टाइम में हो सकता है ऊपर जो अलग अलग कैटेगरी बनी है वहां पे भी अलग से एक कैटेगरी दिखे, बट क्योंकि ये फीचर आज ही लॉन्च हुआ है तो सबसे पहले यहाँ आपको Reels दिख रहा है। आप किसी भी वीडियो पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं ये जिस तरीके से अगर आपने TikTok यूज़ किया हो तो बिल्कुल वही इंटरफेस है। और यहाँ पर मैं बता दूं कुछ जो कंटेंट क्रिएटर हैं वो ऑलरेडी Reels पर Instagram की तरफ से उन्हें ऐड कर लिया गया है। तो फीचर्स अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप वीडियो बना सकते हैं, वीडियो को कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कॉपी लिंक कर सकते हैं। इस वीडियो को आप अपने डिवाइस पर सेव भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर एक तरीके से लाइक करने के लिए ये हार्ट का ऑप्शन है। तो बेसिकली अगर आपने कोई भी शॉर्ट कंटेंट के रिलेटेड ऐप यूज़ करी है तो बिल्कुल उससे मिलते जुलते ही फीचर्स हैं। अब ये India में अभी लॉन्च हुआ है, आज ही ये लॉन्च हुआ है और अगर आपको खुद अपना एक तरीके से शॉर्ट वीडियो बनाना है, Reel बनाना है तो उसका क्या प्रोसेस है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको ऊपर जो ये यहाँ पर कैमरा ऑप्शन है आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कैमरा ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके पास तमाम जो ऑप्शन है Reel से रिलेटेड वो आ जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर कैमरा ऑप्शन आपको मिल जाता है, आप देख सकते हैं कैमरा को आप फ्रंट कैमरा या रियर कैमरा दोनों पर सेट कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास म्यूजिक का ऑप्शन है, अगर आपको कोई म्यूजिक ऐड करना हो तो आप म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, आप म्यूजिक को सर्च भी कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं effects का ऑप्शन आपको मिल जाता है, अलग अलग effects यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। टाइमर आप सेट कर सकते हैं और क्लियर भी कर सकते हैं। और वीडियो बनाने के लिए आपको प्रेस करके रखना होगा और इस तरीके से आप ऊपर जो एक बार है लाइट रेड कलर का, वहां आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ जो चल रहा है वो एक वीडियो की लेंथ आपको बता रहा है। यहाँ पे इस तरीके से आपने वीडियो बनाया, उसके बाद नेक्स्ट आपको ये वीडियो इस तरीके से आप देख सकते हैं। उसके बाद आप इस पर स्टिकर भी ऐड कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ। आप ड्राइंग भी कर सकते हैं जैसा कि आप Instagram Stories में करते हैं अगर आपने Instagram यूज़ किया है। और उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है, आप इसको स्टोरीज में शेयर कर सकते हैं, आप इसको फीड पे शेयर कर सकते हैं, यहाँ पर आप कोई भी हैशटैग यूज़ कर सकते हैं।
और आप चाहें तो इसे ड्राफ्ट की तरह भी सेव कर सकते हैं। यहाँ शेयर बटन प्रेस करने के बाद ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं ये जो Reel हमने अभी बनाई है वो अपलोड हो रही है। और अपलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से ये आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप Instagram पर Reels बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं ये क्यों इंपॉर्टेंट है। अभी TikTok के India में बैन होने से पहले तकरीबन 6 करोड़ से ज़्यादा यूज़र्स थे और इस समय कोई ऐसी ऐप नहीं है जो TikTok को टक्कर दे सके। हालांकि काफ़ी इंडियन ऐप लॉन्च हुई हैं, जैसे मित्रो है, रुपोसो पहले से काफ़ी टाइम से है और इसके अलावा चिंगारी एक ऐप आई है, लेकिन उन ऐप को इतना ट्रैफिक एक्सपेक्टेड नहीं था और वो ऐप अभी रिफाइंड नहीं है, उनमें फीचर्स भी कम है और वो बहुत जल्दी अलग अलग उनमें प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कि ऐप क्रैश होना या स्लो होना। लेकिन जो Instagram है ये काफ़ी पॉपुलर, फेसबुक ओन करता है Instagram को, ऑलरेडी बहुत सारे फ़ोन्स पे इंस्टॉल्ड है, काफ़ी लोग इसे यूज़ कर रहे हैं। तो Instagram Reels जो है उसके पॉपुलर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। दूसरा कारण, फेसबुक की टी सीरीज़ के साथ ऑलरेडी डील है, जिसकी वजह से बहुत सारे सॉन्ग्स और ऑडियो का जो कलेक्शन है वो Reels के पास है, जो किसी और ऐप के पास अभी नहीं होगा। तो इस सेंस में Instagram Reel काफ़ी पॉपुलर हो सकता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं। आप मुझे मेरे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, ऊपर आपको हैंडल दिखाई दे रहा है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जय हिंद।